प्यारे बच्चों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है Tiwari Agriculture Academy के यूट्यूब चैनल पर। और आप सब के लिए ये आज Agriculture की सीरीज़ में दसवां लेक्चर है। इससे पहले हमने आपको टोटल नौ लेक्चर करा दिए हैं। अगर आपने उन्हें नहीं किया है तो आप प्लेलिस्ट में जाकर उन्हें देख सकते हैं, सारे के सारे लेक्चर आपको लाइन से मिल जाएंगे। इसके अलावा आज इस दसवें लेक्चर में हम तीन इंपॉर्टेंट बातों को ध्यान से पढ़ेंगे। यहाँ पर जो पहली बात होगी वो ये होगी कि हम सभी महत्वपूर्ण फसलों के गुणसूत्र के बारे में देखेंगे। अभी तक हमने आपको अलग-अलग गुणसूत्र सभी फसलों का बताया था। अगर आपने उनका नोट्स बनाया होगा तो आप सबको वो चीज़ें याद होंगी, अगर आपने रिवाइज़ किया होगा तो। और अगर नहीं रिवाइज़ किया है तो आप सभी लोग उन चीज़ों को देखिए, उनका नोट्स बनाइए, उनको बार-बार रिवाइज़ करते रहिए ताकि एग्जाम में आने वाले क्वेश्चंस को आप अच्छे से अटेम्प्ट कर पाओ। ठीक है, तो पहली चीज़ यहाँ पर हम लोग ये देखेंगे, गुणसूत्र के बारे में देखेंगे, किस फसल का कितना गुणसूत्र होता है। इसके बाद दूसरी चीज़ हम लोग यहाँ पर ये देखेंगे कि विटामिन, विटामिन दूसरी चीज़ ये देखेंगे कि विटामिन और उसकी कमी से होने वाला रोग कौन-कौन सा होता है और विटामिन के वैज्ञानिक नाम जो है उनके बारे में भी यहाँ पर हम लोग डिस्कस करेंगे। तीसरा पॉइंट आपका ये है कि हम कुछ प्रजातियां देखेंगे, कुछ फसलों की प्रजातियां देखेंगे और वो प्रजातियां किस फसल से संबंधित है इस बारे में भी डिस्कस करेंगे। तो ये तीनों चीज़ें ही बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके आने वाले एग्जाम के लिए। और जो भी हमारे टेलीग्राम पर क्विज चल रही है जो कि फ्री है, वो आप लोग दे सकते हो। लगभग वहाँ पर बहुत सारी क्विजेस डेली लगभग पचास प्रश्न आपको दिए जाते हैं प्रैक्टिस के लिए, जो कि सभी के लिए फ्री होता है। तो टेलीग्राम जो है वो आप जरूर ज्वाइन कर लीजिए अगर आपने अब तक नहीं ज्वाइन किया है तो। इसके अलावा जो बच्चे रेगुलर हमारे साथ यूट्यूब पर सुबह सवा नौ वाली क्लास ले रहे हैं, केमिस्ट्री की, फिजिक्स की और बायो की क्लास जो रेगुलर ले रहे हैं, और जिन्होंने Agriculture की हमारी सीरीज भी देखी हुई है, चाहे ये वाली हो चाहे इसके अलावा जो हमने ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस की सीरीज कराई है उसमें दस लेक्चर हमने दे रखे हैं तो वो भी कर रखी है, तो उनका एक एग्जाम के पर्पज से उनकी अच्छी तैयारी हो चुकी होगी। और पिछले तीन दिन से आप सबको पता है कि हमारे यूट्यूब चैनल पर टेस्ट सीरीज़ का ऑफर चल रहा है, जिसमें आपको दो सौ निन्यानवे रुपये में कंप्लीट टेस्ट सीरीज़ प्रोवाइड कराई जा रही है UPCATET और BHU ICAR के एग्जाम के लिए। ठीक है, तो अगर आपने टेस्ट सीरीज़ को नहीं ज्वाइन किया है तो आप लोग टेस्ट सीरीज़ को जरूर ज्वाइन करिए। ये ऑफर सिर्फ आज रात बारह बजे तक ही अवेलेबल है आप सबके लिए। तो जिन बच्चों ने नहीं ज्वाइन किया है, अगर आपने कर लिया है तो आप इस वीडियो के लिंक को या फिर ये बात, इस बात को व्हाट्सएप के जरिए या फिर कॉल करके अपने बाकी साथियों को जो तैयारी करते हैं UPCATET या ICAR BHU की, उन सबको शेयर कर सकते हैं। ठीक है, चलिए आज हम लोग यहाँ पर स्टार्ट करते हैं अपने इस लेक्चर को। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपको लिखा हुआ है कि एस्केरिस में कितने गुणसूत्र होते हैं। एस्केरिस में पहला पॉइंट यहाँ पर दिया हुआ है कितने गुणसूत्र होते हैं, तो आपको याद रखना है कि एस्केरिस में दो गुणसूत्र पाए जाते हैं। एस्केरिस में कितने गुणसूत्र पाए जाते हैं? दो गुणसूत्र पाए जाते हैं। इसके अलावा अगला है कि फल मक्खी में कितने गुणसूत्र पाए जाते हैं। फल मक्खी में कितने गुणसूत्र पाए जाते हैं? तो इसका राइट आंसर क्या है? आठ गुणसूत्र पाए जाते हैं। फल मक्खी में गुणसूत्रों की संख्या जो होती है वो कितनी होती है? आठ होती है। आगे बढ़ेंगे, थर्ड पॉइंट यहाँ पर है घरेलू मक्खी में कितने पाए जाते हैं गुणसूत्र। घरेलू मक्खी में गुणसूत्रों की संख्या जो होती है वो कितनी होती है? बारह होती है। इसके अलावा मधुमक्खी, मधुमक्खी में कितनी होती है? बत्तीस होती है। ठीक है, तो आपको ऐसे याद रखना है इसको कि दो आठ बारह बत्तीस, इसको इसी क्रम में याद रखना है, दो आठ बारह बत्तीस, और इस तरफ क्या, एस्केरिस, फल मक्खी, घरेलू मक्खी और मधुमक्खी। और अगर आपको पहला वाला पॉइंट यहाँ पर छोड़ दें तो दो आठ बारह बत्तीस, ठीक है, इनका कॉम्बिनेशन आपको इधर से बन जाएगा, आठ बारह बत्तीस, फल मक्खी, घरेलू मक्खी और मधुमक्खी। तो ये जो भी तीन टाइप की मक्खियां दी हुई हैं ये और इनके गुणसूत्र, ये आपको याद रखने हैं। ऐसे ही एग्जाम में आपसे क्वेश्चन बन जाता है, फिर आपको अगर आपने रिवाइज नहीं किया है चीज़ों को तो नहीं याद रहेगा। अगला पॉइंट यहाँ पर दिया हुआ है, देखिए, सर्वाधिक गुणसूत्र वाला जंतु, सर्वाधिक गुणसूत्र वाला जंतु कौन है? तो अगर आपसे पूछा जाए सर्वाधिक गुणसूत्र वाला जंतु कौन है तो आपको बताना है अलोपेप्ता, है ना, अलोपेप्ता। इसमें कितने गुणसूत्र पाए जाते हैं? इसमें सोलह सौ गुणसूत्र होते हैं। कितने गुणसूत्र होते हैं? सोलह सौ गुणसूत्र इसमें पाए जाते हैं। अगला है, ये सब हमने आपको पढ़ा रखा है कंप्लीट, जौ के बारे में, बाजरा के बारे में इंपॉर्टेंट पॉइंट, मटर के बारे में, राई के बारे में, धान, टमाटर, आलू, ये सब चीज़ें हमने पढ़ा रखी हैं, देखिएगा पुराने लेक्चर्स में, ठीक है। आगे देखिए, जौ में कितने गुणसूत्र होते हैं? जौ में आपको चौदह मिल जाएंगे। चौदह वाले सारे हम लोग एक साथ याद करेंगे, ठीक है, चौदह वाले सारे के सारे गुणसूत्र हम लोग एक साथ याद करेंगे। तो देखिए यहाँ पर आपको जौ में चौदह, बाजरा में भी चौदह, मटर में भी चौदह, राई में भी चौदह गुणसूत्र पाए जाते हैं। तो ये इतने सारे हम लोग एक साथ याद रखेंगे। कैसे? जौ, बाजरा, मटर, राई, इनमें कितने पाए जाएंगे? चौदह गुणसूत्र। जौ, बाजरा, मटर और राई, इन चारों में चौदह चौदह गुणसूत्र पाए जाते हैं। ये बात आपको याद रखनी है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला पॉइंट देखेंगे यहाँ पर। आगे है आपका धान, मटर, टमाटर, धान, टमाटर, आलू, धान, टमाटर। धान और टमाटर में आप देख रहे हैं कितने पाए जाते हैं? चौबीस पाए जाते हैं गुणसूत्र। तो हमने यहाँ पर देख लिया कि जौ, बाजरा, मटर, राई, जौ, बाजरा, मटर, राई में आपको कितने हो गए? ये आपको चौदह गुणसूत्र हो गए। इसके बाद धान और टमाटर में आपके हो गए कितने? धान और टमाटर में हो गए आपके चौबीस हो गए। इसके बाद आलू, आलू में आपका होता है, आलू में अड़तालीस गुणसूत्र होते हैं। ये बात आपको याद रखना है। जब भी आप आलू खाओ तो आपको याद आ जाना चाहिए कि इसमें हमने अड़तालीस गुणसूत्र पढ़ रखा है, ठीक है। इसके अलावा अगला है ज्वार में कितने गुणसूत्र होते हैं? ज्वार और मक्का, इसको आप अलग याद रखोगे। ज्वार और मक्का में बीस बीस गुणसूत्र पाए जाते हैं। कितने गुणसूत्र पाए जाते हैं? ज्वार और मक्का में बीस गुणसूत्र पाया जाता है। आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर आपको देखिए लिखा हुआ है, अगला पॉइंट आपको दिया हुआ है चूहा और आदमी। तो आपको इसका अलग याद रखना है, चूहा में कितने गुणसूत्र होता है? चूहा में होता है बयालीस गुणसूत्र, चूहे में बयालीस गुणसूत्र और आदमी में कितने? छियालीस, आदमी में छियालीस, आपको बायोलॉजी वाले सर ने पढ़ाया है, आदमी में छियालीस गुणसूत्र और चूहे में बयालीस गुणसूत्र, ठीक है। इसके अलावा लास्ट आपका जो इंपॉर्टेंट है वो है तंबाकू। ये जितने भी हमने आज आपको ये गुणसूत्र बता रहे हैं यहाँ पर, ये सारे के सारे इंपॉर्टेंट हैं, ये एग्जाम में पूछे जा चुके हैं या फिर आगे पूछे जाएंगे, ठीक है। तो इनको आप कॉपी में नोट कर लीजिए, अच्छे से नोट कर लीजिए। एक बार हम फिर से रिवाइज करेंगे ताकि ताकि आपको अच्छे से सारी चीज़ें याद हो जाएं। तो देखिए यहाँ पर हमने बताया था एस्केरिस, एस्केरिस के दो गुणसूत्र, फल मक्खी, फल घरेलू और मधुमक्खी, इनका तीन का हम लोगों ने एक साथ देखा था, आठ बारह बत्तीस। कैसे याद किया था? आठ बारह बत्तीस, फल, फल घरेलू मधुमक्खी, है ना, फल मक्खी, घरेलू मक्खी और मधुमक्खी, तो आठ बारह और बत्तीस, इनका ऐसे याद रखा था। इसके अलावा जब चौथा वाला पॉइंट, ये अगला पॉइंट आया था, सर्वाधिक गुणसूत्र वाला जंतु कौन सा था? सर्वाधिक गुणसूत्र वाला जंतु था अलोपेप्ता, इसमें गुणसूत्रों की संख्या सोलह सौ। इसके बाद इन चारों का हमने एक साथ याद रखा था, जौ बाजरा मटर राई, जौ बाजरा मटर और राई, ठीक है। इसके बाद धान टमाटर का एक साथ याद रखा था चौबीस चौबीस, धान और टमाटर एक साथ चौबीस चौबीस। इसके बाद आलू ज्वार, आलू ज्वार, आलू ज्वार का एक साथ, एक सेकेंड, यहाँ पर देखिए धान और टमाटर का एक साथ हम लोगों ने देख लिया चौबीस चौबीस। इसके बाद आलू का अड़तालीस होता है, हमने अलग से बताया था कि आलू जब भी आपको खाना है याद रखना है कितना, अड़तालीस, ठीक है। इसके बाद ज्वार और मक्का, ज्वार मक्का का गुणसूत्र कितना, बीस होता है, चूहे में बयालीस और मनुष्य में छियालीस होता है, आप सबको पता है। इसके बाद तंबाकू में कितना होता है, तंबाकू में अड़तालीस होता है। इन सबको इसी क्रम में अगर आप याद रखोगे, बढ़ते हुए क्रम में अगर इसी तरह से अगर आप याद रखोगे तो ये चीज़ें आपको हमेशा के लिए चीज़ें याद हो जाएंगी और फिर आप इन्हें नहीं भूलोगे एग्जाम में, ठीक है। एग्जाम से याद आया कि अगर आपकी तैयारी कंप्लीट है, आपको ये महसूस हो रहा हो दिल से कि हाँ हमने तैयारी अच्छे से कर ली है, तो आप सभी लोग टेस्ट सीरीज को जरूर ज्वाइन कर लीजिए। तीन दिन के अंदर बहुत सारे छात्रों ने टेस्ट सीरीज को ज्वाइन कर लिया है और अगर आपने अब तक नहीं ज्वाइन किया है तो आप लोग टेस्ट सीरीज जरूर ज्वाइन कर लीजिए। आपको ज्वाइन कैसे करना है टेस्ट सीरीज आप सबको पता है बच्चों, संतानवे तिरानवे नौ सौ ट्रिपल एट इस नंबर पर आपको कॉल करना है या व्हाट्सएप करना है। इस नंबर पर कॉल या व्हाट्सएप करके आप टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर सकते हो। आज रात बारह बजे तक सिर्फ आपको दो सौ निन्यानवे रुपये में टेस्ट सीरीज मिलेगी, ठीक है। तो पूरी की पूरी इंफॉर्मेशन आप कॉल करके या व्हाट्सएप करके ले सकते हो। चलिए आगे देखते हैं। यहाँ पर हम आपका जो भी व्हाट्सएप आ रहे हैं सवेरे से, मतलब सुबह से लगातार आपको व्हाट्सएप आ रहे हैं तो उनका रिप्लाई रेगुलर किया जा रहा है। और आज अभी तक ये समझिए कि सुबह से जितनी भी चीज़ें, जितने भी व्हाट्सएप आ रहे हैं, जितने भी पेमेंट्स आ रही हैं, तो उनका रिप्लाई कर, अभी भी बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिनका कंप्लीट रिप्लाई नहीं किया गया है, तो वो स्टूडेंट भी परेशान ना हो बिल्कुल। उनको आज रात 12 बजे तक कंप्लीट टीम लगी हुई है, वो 12 बजे तक पूरा का पूरा रिप्लाई देगी हर एक चीज़ का, उनका जो भी पेमेंट वेरिफिकेशन है सारी चीज़ें करके उनको 12 बजे से पहले पहले सबको बैच में ऐड करके उनको टेस्ट प्रोवाइड करा दिए जाएंगे, ठीक है। तो कोई परेशान होने वाली बात नहीं है। जो जो बच्चे अभी तक बैच में ऐड नहीं हो पा रहे हैं सबको प्रॉपर ऐड कर दिया जाएगा। 12 बजे तक पूरा काम चलता रहेगा। आप सभी लोग दो सौ निन्यानवे रुपये पेमेंट करके टेस्ट सीरीज जरूर ज्वाइन कर लें जिन बच्चों ने नहीं ज्वाइन की है, क्योंकि कल सुबह से ये वापस से अपना फोर डबल नाइन यानी पाँच सौ रुपये के आस पाँच सौ रुपये इसका रेट हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं विटामिन और इसकी कमी से होने वाला रोग, ठीक है। अब इस पॉइंट के बारे में यहाँ पर बात करेंगे हम, विटामिन और इसकी कमी से होने वाले रोग के बारे में। तो देखिए यहाँ पर लिखा है विटामिन ए। विटामिन ए को कहते हैं रेटिनॉल, है ना, इसका वैज्ञानिक नाम होता है रेटिनॉल, आप सबको पता है रेटिनॉल, ठीक है, विटामिन ए रेटिनॉल। इसके बाद किसकी कमी से होने वाला रोग, इसकी कमी से, विटामिन ए की कमी से होने वाला रोग कौन सा होता है? तो आपको याद रखना है कि विटामिन ए की कमी से रतौंधी या फिर आदमी को क्या होता है, आदमी की वृद्धि रुक जाती है, ठीक है। ये आपको बात भी याद रखना है, ठीक है। विटामिन ए का रासायनिक नाम क्या होता है, ये होता है रेटिनॉल, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पॉइंट यहां पर देखेंगे हम लोग vitamin B one. Vitamin B one का रासायनिक नाम क्या होता है, इसका होता है थायमीन। विटामिन बी वन का होता है थायमीन। इसकी कमी से कौन सा रोग होता है, इसकी कमी से बच्चों बेरी बेरी नाम का रोग हो जाता है। और क्या होगा, कैसे लक्षण होते हैं, पाचन अंग आपका खराब हो जाएगा, ठीक है, पाचन अंग खराब हो जाता है। इसके बाद आता है आपका vitamin B two. Vitamin B two का रासायनिक नाम होता है राइबोफ्लोविन। राइबोफ्लोविन इसकी कमी से कौन सा रोग होगा, इसकी कमी से होता है फोटोफोबिया या फिर रक्त का फटना, फोटोफोबिया या फिर रक्त का फटना, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, अगला पॉइंट यहां पर देखेंगे हम लोग विटामिन बी फाइव। ये सारे के सारे विटामिन बच्चों यहां पर बहुत ही ज्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो आप सब इन्हें नोट करिए। अगला है विटामिन बी फाइव नाइसिन या फिर निको, यहां पर देखिए लिखा है विटामिन बी फाइव का रासायनिक नाम नाइसिन। इसे या तो नाइसिन एग्जाम में लिखा रहेगा या फिर आपसे पूछ देगा कि विटामिन बी फाइव का रासायनिक नाम कौन सा है, तो इसका याद रखिए, नोट कर लीजिए, नाइसिन या फिर निकोटिनामाइड, ठीक है, निकोटिनामाइड। इसकी कमी से कौन सा रोग होता है, इसकी कमी से होता है पेलाग्रा या फिर जीभ का काला होना, ठीक है, जीभ का काला होना या फिर पेलाग्रा, इसकी विटामिन बी फाइव की कमी से होता है, ठीक है।
तो अगला देखते हैं यहाँ पर विटामिन बी सिक्स। अच्छा, ये सारे विटामिन पाए किसमें जाते हैं? अगर आपसे कोई एक कैप्सूल पूछा जाए तो बीकासूल नाम का जो कैप्सूल आता है उसमें लगभग बी कॉम्प्लेक्स कह सकते हैं इन्हें। जितने भी ये B one, B two, B three, B five, six, twelve होते हैं, इन्हें बी कॉम्प्लेक्स विटामिन कहा जाता है, ठीक है। तो आगे देखिए यहाँ पर अगला पॉइंट लिखा हुआ है vitamin B six. Vitamin B six इसका रासायनिक नाम क्या होता है? विटामिन बी सिक्स का रासायनिक नाम होता है पायरिडॉक्सिन, पायरिडॉक्सिन, ठीक है। इसकी कमी से कौन सा रोग होता है? इसकी कमी से नसों का अधपतन रोग हो जाता है। इसकी कमी से नसों का अधपतन रोग हो जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं बच्चों, ये सब उम्मीद है आप सब नोट कर रहे होंगे। अगला पॉइंट यहां पर देखिए vitamin B twelve. Vitamin B twelve का नाम है कोबलामाइन। विटामिन बी ट्वेल्व का रासायनिक रासायनिक नाम है कोबलामाइन, ठीक है। तो इसकी कमी से कौन सा रोग हो जाता है? इसकी कमी से एनीमिया नामक रोग हो जाता है, एनीमिया नामक रोग हो जाता है। आपको याद रखना है विटामिन बी ट्वेल्व कोबलामाइन, ठीक है, कोबलामाइन। अगला है विटामिन सी। विटामिन सी आप सबको पता है एस्कॉर्बिक एसिड, जितने भी खट्टे आ, खट्टे फल होते हैं या फिर खट्टी चीज़ें होती हैं उन सब में विटामिन सी पाया जाता है। और इसकी कमी से कौन सा रोग होता है? स्कर्वी। ये सब UPCATET में कई बार पूछा जा चुका है, विटामिन से या फिर मानव स्वास्थ्य एवं रोग, इस टॉपिक से हमेशा क्वेश्चन पूछा जाता है। और जो आपको हमारे चैनल पर प्लेलिस्ट में आप जाओगे, बायोलॉजी का 25 लेक्चर बायोलॉजी के पड़े हुए हैं ऑब्जेक्टिव, उसमें मानव स्वास्थ्य एवं रोग से 250 क्वेश्चन कम से कम मैंने करा रखे हैं, तो उनको आप जरूर देखिएगा। वहां से पक्का इस बार UPCATET exam में कोई ना कोई क्वेश्चन बनेगा, ठीक है। और जो भी स्टूडेंट रेगुलर हमारे चैनल को फॉलो करता है, सुबह सवा नौ बजे वाली क्लास TIWARI SIR की देखता है, उसके बाद बायोलॉजी देखता है, ठीक है, और जो टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर रखा है, इसके अलावा इस क्लास में पढ़ाए गए हर एक चैप्टर का नोट्स बनाता है, सारे लेक्चर्स वो पढ़ता है, उसका सिलेक्शन इस बार फाइनल है, ठीक है। तो इसका नोट्स बनाते चलिए, हर एक चीज़ को अच्छे से पढ़ते चलिए, इन सब चीज़ों के पीछे बहुत सारी मेहनत होती है, ठीक। चलिए आगे देखिए, यहाँ पर लिखा है विटामिन बी ट्वेल्व कोबलामाइन और कौन सा रोग? एनीमिया रोग। आगे बढ़ेंगे, vitamin B, vitamin C, vitamin C की, विटामिन सी तो आपको मैंने बता दिया एस्कॉर्बिक एसिड, स्कर्वी। अगला है vitamin D. Vitamin D, D का रासायनिक नाम आप सबको पता है कैल्सीफेरॉल। विटामिन डी का रासायनिक नाम कैल्सीफेरॉल, और इसकी कमी से कौन सा रोग होता है? इसकी कमी से रिकेट्स नामक रोग हो जाता है। आप सबको पता है विटामिन सी की कमी से रिकेट्स नाम नामक रोग होता है। अगला है vitamin E. Vitamin E tocopherol. Tocopherol vitamin E का रासायनिक नाम है और इसकी कमी से कौन सा होता है? इसकी कमी से बांझपन बीमारी हो जाती है। अगला है विटामिन एच। विटामिन एच की कमी से कौन सा रोग हो जाता है? तो विटामिन एच का जो रासायनिक नाम होता है वो होता है बायोटीन। विटामिन एच बायोटीन, और इसकी कमी से होता है डर्मिटाइटिस। विटामिन एच यानी बायोटीन की कमी से डर्मिटाइटिस नामक रोग हो जाता है। तो ये सब आप लोग नोट करिए। अगला देखेंगे विटामिन के। विटामिन के की कमी से कौन सा होता है?
तो विटामिन के की कमी से बच्चों रक्त का रक्त का थमना या फिर रक्त का यहाँ पे धमना लिखा हुआ है, गलत लिखा हुआ है, तो यहाँ पर रक्त का जमना है ना, रक्त का थक्का जमना ऐसा होता है। तो विटामिन के की कमी से ये रोग हो जाता है। और इसे क्या कहते हैं, विटामिन के का जो रासायनिक नाम है वो होता है फाइलोक्विनॉन, ठीक है। इसे अगर सही प्रोनाउंसिएशन आप इसका करोगे तो ये कई जगह लिखा होता है फिलोक्विनन, ठीक है। आप इसे फिलोक्विनन भी पढ़ सकते हो या फिर फाइलोक्विनॉन, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला है, लास्ट है फोलिक एसिड। फोलिक एसिड की अगर बात की जाए तो फोलिक एसिड की कमी से कौन सा हो जाता है, ये हो जाता है एनीमिया। फोलिक एसिड की कमी से एनीमिया हो जाता है, ठीक है। तो ये सारे इंपॉर्टेंट जो भी विटामिन थे, इनकी कमी से होने वाले रोग थे बच्चों, ये हम लोगों ने देखे। एक बार आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो या फिर आप इसे अच्छे से नोट करके इसको बार बार रिवाइज करिए, ठीक है। और ये सब इंपॉर्टेंट है। चलिए आगे देखते हैं। अगला पॉइंट यहाँ पर दिया हुआ है। आगे जो हमने थर्ड पॉइंट अपना बताया था कि महत्वपूर्ण कुछ प्रजातियां होती हैं जो भी एग्जाम में पूछी गई हैं या जो पूछी जा सकती हैं, उनके बारे में डिस्कस करेंगे यहाँ पर हम लोग। तो महत्वपूर्ण प्रजातियां देखेंगे और किस फसल से संबंधित है उसके बारे में भी यहाँ पर हम लोग डिस्कस करेंगे। तो पहला देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि अर्ली पटना, जो ये अर्ली पटना नाम की प्रजाति है ये किससे संबंधित है, ठीक है। तो अर्ली पटना नाम की प्रजाति जो ये लिखी है ये किससे संबंधित है, ये संबंधित है अगेती फूल गोभी से, ठीक है। अर्ली पटना नाम की जो प्रजाति है ये अगेती फूल गोभी फसल से संबंधित है। अगला देखते हैं मूंगती मानसरोवर। मूंगती मानसरोवर प्रजाति के बारे में अगर बात की जाए तो बच्चों मूंगती मानसरोवर प्रजाति अगेती फूल गोभी से संबंधित है, ठीक है। यानी कि ये जो दो प्रजातियां दी गई हैं आपको यहाँ पर, अर्ली पटना और मूंगती मानसरोवर, ये दोनों ही किससे संबंधित हैं, ये दोनों ही अगेती फूल गोभी से संबंधित हैं, अगेती फूल गोभी से संबंधित हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पर देखते हैं। अगली फसल देखते हैं कौन सी है, प्रजाति कौन सी है। तो देखिए यहाँ पर अगली प्रजाति जो आपको दी गई है वो दी गई है पंत शुभ्रा, ठीक है। और ये दोनों एक ही है, पंत शुभ्रा या पूसा शुभ्रा, इनको इनमें कंफ्यूज मत होइएगा। पंत शुभ्रा और पूसा शुभ्रा दोनों अलग अलग प्रजातियां हैं, पंत शुभ्रा और पूसा शुभ्रा, ठीक है। किस फसल से संबंधित है अगर आपसे ये पूछा जाए तो मध्य प्रजाति पात गोभी से संबंधित है। किससे संबंधित है ये दोनों? ये दोनों प्रजातियां मध्य प्रजाति पात गोभी फसल से संबंधित हैं, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। चलिए आगे देखते हैं बच्चों, अगला आपको अगली प्रजाति दी हुई है पूसा केशव। पूसा केशव किससे संबंधित है? पूसा केशव संबंधित है गाजर से। पूसा केशव गाजर से संबंधित है, ये इसकी महत्वपूर्ण प्रजाति है। इसके अलावा आपको पूसा ज्वाइंट, इसमें बहुत ज़्यादा बच्चों को कंफ्यूजन होता है पूसा केशव किससे संबंधित है और पूसा ज्वाइंट किससे संबंधित है, इसीलिए यहाँ पर इन चीज़ों को एक साथ करके हमारी बुक में समराइज किया गया है कि पूसा केशव संबंधित है गाजर से और पूसा ज्वाइंट संबंधित है बरसीन या पपीते से, ठीक है, बरसीन और पपीते से संबंधित है। तो इनमें कंफ्यूजन आपको नहीं होना चाहिए। आज के बाद हमने आपको अच्छे से समझा दिया पूसा केशव गाजर से और पूसा ज्वाइंट बरसीन या पपीते से। आगे बढ़ेंगे, अगला पॉइंट यहाँ पर आपको दिया हुआ है Pusa R H ten. Pusa R H ten किससे संबंधित है? तो पूरा पूसा आर एच टेन संबंधित है सुगंधित धान फसल से, सुगंधित धान से संबंधित है। अगला है पूसा हिमानी। पूसा हिमानी संबंधित है मूली से। पूसा हिमानी किससे संबंधित है? मूली से संबंधित है। इसके बाद पूसा आर एच टेन हम लोगों ने देख लिया सुगंधित धान से, और पूसा हिमानी किससे संबंधित है? मूली से संबंधित है। अगला है पूसा दो फसली किससे संबंधित है? पूसा दो फसली संबंधित है लोबिया या फिर लोभिया भी कहते हैं इसे कई जगह। तो आपको याद रखना है कि पूसा दो फसली संबंधित है लोभिया से, ठीक है। चलिए अगला है आपका इसदा बहार, सदा बहार, ये इसदा बहार लिखा हुआ है यहाँ पर, तो ये किससे संबंधित है प्रजाति? ये प्रजाति संबंधित है टमाटर या फिर टमाटर और चने से संबंधित है। टमाटर और चने में दोनों में ही, दोनों ही फसलों में ये प्रजाति पाई जाती है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला पॉइंट यहाँ पर हम लोग देखेंगे क्या लिखा हुआ है। अगली प्रजाति है आपकी पूसा रूबी, ठीक है। तो बहुत सारी यहाँ पर पूसा नाम से बहुत सारी प्रजातियां हैं, इनमें आपको कंफ्यूज नहीं होना। अगर आप रिवाइज करते रहोगे तो इनका राइट आंसर आसानी से कर लोगे। चलिए पूसा रूबी यहाँ पर लिखा हुआ है। पूसा रू-, रूबी किससे संबंधित है? ये संबंधित है टमाटर से। पूसा अर्ली ड्वार्फ ये संबंधित है एक किस्म टमाटर से, ये हमने आपको बताया हुआ है। पूसा रूबी टमाटर से संबंधित है। पूसा अर्ली ड्वार्फ किससे संबंधित है? पूसा अर्ली ड्वार्फ संबंधित है टमाटर और स्ट्रॉबेरी से, टमाटर और स्ट्रॉबेरी से संबंधित है। अगला है आपका, अगली प्रजाति है अर्का हरित, किससे संबंधित है? अर्का हरित संबंधित है करेले से। किससे संबंधित है? अर्का हरित संबंधित है करेले से। और इसके बाद आपका आता है अर्का हरित, देख लिया हम लोगों ने, अर्का हरित करेला हो गया। इसके बाद आजाद हरित किससे संबंधित है? लौकी की यहाँ पर तीन प्रजातियां लिखी गई हैं। लौकी की जो इंपॉर्टेंट है, जो एग्जाम में पूछी जाती हैं या पूछी जाएंगी, ये तीन प्रजातियां हैं बच्चों। इन प्रजातियों को आप अच्छे से याद कर लीजिए। आजाद हरित, पूसा मेघदूत और पूसा मंजरी, ये तीन प्रजातियां हैं। तीनों की तीनों किससे संबंधित हैं? लौकी की फसल से संबंधित हैं। कौन कौन सी? आजाद हरित, पूसा मेघदूत और पूसा मंजरी। आजाद हरित, पूसा मेघदूत, पूसा मंजरी, ये तीनों ही संबंधित हैं लौकी से। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला पॉइंट यहाँ पर हम लोग देखते हैं। अगला है आपका ब्लैक ब्यूटी किससे संबंधित है? तो बैगन, बैगन की प्रजाति का नाम है ब्लैक ब्यूटी, ठीक है। तो बैगन की प्रजाति कौन सी है? ब्लैक ब्यूटी और ब्लैक स्टोन। इसमें दोनों में बहुत कंफ्यूजन रहता है ब्लैक ब्यूटी और ब्लैक स्टोन में। तो आपको याद रखना है कि जो ब्लैक ब्यूटी है वो बैगन है और जो ब्लैक स्टोन है वो क्या है? वो तरबूज है, ठीक है, तरबूज, ठीक है। तो ये तरबूज की प्रजाति होती है ब्लैक स्टोन, और ब्लैक ब्यूटी जो होती है वो बैगन की प्रजाति होती है। चलिए आगे देखते हैं, अगला पॉइंट आपको दिया हुआ है पंत सम्राट किस फसल से संबंधित है। पंत सम्राट, पंत सम्राट जो प्रजाति है वो किससे संबंधित है? बैगन से। तो बैगन की यहाँ पर दो प्रजातियां दिख रही हैं हम लोगों को, एक ब्लैक ब्यूटी और दूसरी पंत सम्राट। चलिए आगे देखते हैं Aparna H F P four. Aparna H F P four ये संबंधित है आपकी मटर से। ये किससे संबंधित है? ये मटर से संबंधित है। इसके अलावा आपको अगर सिर्फ अपर्णा आए तो इनमें कंफ्यूजन होता है, जिन फसलों में या प्रजातियों में कंफ्यूजन की स्थिति होती है, यहाँ पर हम लोग उन्हीं को डिस्कस कर रहे हैं, या फिर जो पूछी गई हैं या फिर जो पूछी जा सकती हैं, है ना। ऐसी फसलें पूछी जाती हैं जिनमें आपको कंफ्यूजन हो हमेशा और आप गलत आंसर मार्क करके आ जाओ, ठीक। तो अगर आपने टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर रखी है तो आपको ऑलरेडी ऐसे वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमारी टेस्ट सीरीज में रखे गए हैं जो कि आपको ये मानिए कि पंद्रह टेस्ट Agriculture में दिए जा रहे हैं, जिसमें आपको हर सब में लगभग दो दो सौ क्वेश्चन है और आपके टोटल इस तरह होते हैं तीन हज़ार क्वेश्चन। अगर इस टेस्ट में से ये समझिए कि इस टेस्ट को देते देते आपको इतना एक्सपीरियंस हो जाएगा कि तीन घंटे में पेपर को कैसे करना है, एक आइडिया मिलेगा, ठीक है। किस क्वेश्चन को करना है, किस क्वेश्चन को छोड़ देना है, इसके बारे में एक आपको आइडिया मिलेगा। तो आपको इस तरह के जो टेस्ट हैं वो देने चाहिए ताकि आप एक आइडिया ले सको कि आपकी तैयारी कितनी चल रही है, कितनी नहीं है, ठीक है। और टाइम मैनेजमेंट सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है होता है एग्जाम में। तो तीन घंटे के अंदर आप पूरा कंप्लीट अपना पेपर कर सको। ये टाइम मैनेजमेंट भी आप कैसे सीखोगे? जब आप इस पंद्रह टेस्ट को दोगे स्टॉप वॉच लगा के, लगाने की भी जरूरत नहीं है, हमारी ऐप जो है, ऐप में ऑलरेडी ऊपर यहाँ पर समय समय चलता रहता है, आप उसी के अकॉर्डिंग तीन घंटे के अंदर पूरा का पूरा आपको कंप्लीट करना होगा। सबमिट करते ही आपको पूरा आंसर आ जाएगा, कौन सा आंसर सही था, गलत था, सारी चीज़ें पता चल जाएंगी, है ना। तो जो चीज़ें आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं, आपको सिलेक्शन में ज़रूरी है, सिलेक्शन के लिए आपकी, वही चीज़ें आपको बताई जा रही हैं, वही क्वेश्चंस उसमें रखे गए हैं, ठीक है। तो टेस्ट सीरीज आप लोग जरूर ज्वाइन करिए। आगे देखिए, यहाँ पर लिखा है अपर्णा एच एफ पी फोर, इसमें हमने बता दिया मटर और अपर्णा, सिर्फ अपर्णा की अगर प्रजाति की बात की जाए तो यहाँ पर तीखी मिर्च। अगला है आपका मसालावादी। मसालावादी तीखी मिर्च की जितनी भी यहाँ पर किस्में दी गई हैं सबको हम लोग यहाँ पर एक साथ देख लेते हैं। तीन किस्में यहाँ पर आपको दी गई हैं, एक है अपर्णा, दूसरा है मसा, मसालावादी, तीसरी है जेपी फोर्टी सिक्स। तो ये तीन की तीनों किस्में किसकी हैं? यह है तीखी मिर्च की, अपर्णा, मसालावादी और जेपी फोर्टी सिक्स, ठीक है। तो आप जब भी सब्जी लेने जाओगे तो आप यही बोलोगे कि भैया जो तीखी मिर्च चाहिए हमको वो अपर्णा की दे दो या मसालावादी की या जेपी फोर्टी सिक्स, ठीक है। उससे को मिर्चा चाहिए जेपी फोर्टी सिक्स वाला, तो आपको याद भी रहेगा, इसका प्रजाति भी याद रहेगी, है ना। तो जेपी फोर्टी सिक्स वाली मिर्च आपको तीखी मिर्च यही खानी चाहिए, ठीक। आगे बढ़ते हैं, अगला पॉइंट यहाँ पर हम लोग देखेंगे। अगला पॉइंट देखिए क्या लिखा हुआ है, चाइनीज जॉइंट। चाइनीज जॉइंट तो ये किसकी है? चाइनीज जॉइंट जो ये आपकी किस्म है, जो प्रजाति है, ये है शिमला मिर्च की, ठीक है। जब भी शिमला मिर्च लेने जाएंगे तो क्या कहेंगे? चाइनीज जॉइंट वाली प्रजाति की चाहिए, ठीक है। अगला देखते हैं यहाँ पर पूसा यमदग्नि। पूसा यमदग्नि गाजर की एक प्रजाति है। इससे पहले गाजर की हमने एक आपको प्रजाति बताई थी, उस प्रजाति का नाम भी आपको याद रखना है, पूसा केशव। हमने आपको बताई थी पूसा केशव, और ये कौन सी है? पूसा यम दगनी, ठीक है। तो गाजर की भी हम लोगों ने दो प्रजातियां देख ली हैं, पहली पूसा केशव और ये वाली कौन सी? पूसा यम दगनी। चलिए आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर देखिए N fifty three, N fifty three, N fifty three किसकी प्रजाति है? एन फिफ्टी थ्री आपकी है खरीफ हेतु प्याज, खरीफ हेतु प्याज, ठीक है। एन फिफ्टी है, एफ एन फिफ्टी थ्री है, और एक और यहाँ पर आपको दी गई है एग्री फाउंड डार्क रेड, ठीक है। ये दोनों किसकी हैं? ये दोनों ही हैं खरीद हेतु प्याज की, खरीद हेतु प्याज की एन फिफ्टी थ्री और एग्री फाउंड डार्क रेड, ठीक है। डार्क रेड से ही आपको याद रहेगा कि ये जो खरीफ प्याज हेतु है ये आपकी किसकी है? ये खरीफ हेतु प्याज की किस्म है। अगला है, अगला अगर आपसे पूछ दे कि प्याज की कोई एक किस्म बताइए, चार ऑप्शन दे देगा, हाँ चार ऑप्शन दे देगा, उसमें अलग अलग फसलों की प्रजातियां लिख देगा, एक ऑप्शन में आपको लिख देगा कि अर्का पीताम्बर, ठीक है। तो अगर आपने यहां पर पढ़ रखा है प्याज की किस्म के बारे में कि प्याज की ये किस्म होती है या प्रजाति होती है अर्का पीताम्बर, तभी तो आप कर पाओगे, है ना। चलिए, तो प्याज की एक किस्म होती है अर्का पीताम्बर। अगला पॉइंट यहाँ पर आपको दिया हुआ है, अगला पॉइंट आपको दिया हुआ है पीली सरसों। पीली सरसों की किस्म कौन सी है? पीताम्बरी। अगर आपसे पीताम्बरी दे दे तो पीताम्बरी किससे संबंधित है? पीली सरसों फसल से संबंधित है। और अगर अर्का पीताम्बर दे दे तो अर्का पीताम्बर संबंधित है किससे? प्याज से संबंधित है, ठीक है। चलिए, इसमें कोई डाउट नहीं होगा आपको। आगे बढ़ते हैं यहाँ पर हम लोग। अगला पॉइंट यहाँ पर देखिए क्या लिखा हुआ है, पीताम्बरी देख ली हम लोगों ने, अर्का पीताम्बर देख लिया हम लोगों ने। इसके बाद एक पॉइंट आपको और दिया हुआ है टी फाइव वन फाइव, ठीक है, टी फाइव वन फाइव ये किससे संबंधित है? टी फाइव वन फाइव भी पीली सरसों की ही एक प्रजाति है, ठीक है। टी वन फाइव वन, तो पीताम्बरी और टी वन फाइव वन ये दोनों ही किससे संबंधित हैं? ये दोनों ही पीली सरसों से संबंधित हैं। चलिए अगला पॉइंट यहां पर देखिए क्या लिखा हुआ है। अगला पॉइंट देखिए, बस कुछ महत्वपूर्ण प्रजातियां और बची हुई हैं, इसके बाद कंप्लीट करते हैं हम लोग। तो यहां पर देखिए लिखा हुआ है प्रमुख और सुजाता। अगर आपसे इन दो फसलों के बारे में बात की जाए तो ये दो की दोनों फसलें जो होती हैं किससे संबंधित होती हैं? ये संबंधित हैं कपास से संबंधित, ठीक है। प्रमुख और सुजाता किससे संबंधित हैं? ये दोनों ही कपास से संबंधित हैं। अगला पॉइंट आपको दिया हुआ है टंकुर। टंकुर किससे संबंधित है? टंकुर संबंधित है सोयाबीन से। टंकुर संबंधित है सोयाबीन। सोयाबीन की एक प्रजाति है टंकुर, ठीक है। और इसके अलावा शिलाजीत, टंकुर और शिलाजीत ये दोनों ही सोयाबीन से संबंधित हैं, ठीक है। टंकुर और शिलाजीत दोनों ही प्रजातियां सोयाबीन से संबंधित हैं। अगला देखिए, अगला यहां पर लिखा हुआ है कौशल। कौशल संबंधित है गुच्छे वाली मूंगफली से, चंद्रा संबंधित है रंगीन मूंगफली से, और चित्रा संबंधित है फैलने वाली मूंगफली से, ठीक है। तो इन तीनों को ही आपको अलग से नोट कर लेना है और इनको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं। केंट, केंट किससे संबंधित है? जो ये केंट प्रजाति है, केंट प्रजाति संबंधित है जई, कॉफी और सोयाबीन। ये इंपॉर्टेंट है, इसे आप नोट कर लीजिए जरूर, ये इंपॉर्टेंट है। केंट, केंट संबंधित है जई, कॉफी और सोयाबीन से संबंधित है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अल्जीरियन, अल्जीरियन किसकी प्रजाति है? अल्जीरियन है बरसीम की प्रजाति, ठीक है। अल्जीरियम बरसीम की प्रजाति है। बरसीम की प्रजाति यहाँ पर कुछ और दी गई है, यहाँ पर ये भी बरसीम की सारी की सारी जो लास्ट की ये प्रजातियां दी गई हैं, सारी प्रजातियां ही बर, बरसीम की लिखी हुई हैं। तो आपको याद रखना है इन सारी पांचों प्रजातियों के बारे में। अल्जीरियन, अल्जीरियन मिस्कावी, खदरावी, बी एल वन और बी एल टेन, ठीक है। ये सारी किसकी प्रजातियां हैं? ये सारी प्रजातियां हैं बरसीम की। कौन कौन सी? अल्जीरियन, मिस्कावी, खदरावी, बी एल वन और बी एल टेन, ठीक है। तो ये सारी जो महत्वपूर्ण प्रजातियां हमने आपको बताई हैं, अगर आप इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इसके अलावा इनका आप नोट्स बना के इसे बार बार रिवाइज करिए, ठीक है, ताकि आपको ये हमेशा के लिए चीज़ें याद हो जाएं और आप जब भी ये एग्जाम में आपसे पूछी जाए तो आप इनका आंसर सही कर सको। तो हम लोगों ने बच्चों यहाँ पर देख लिया, महत्वपूर्ण गुणसूत्रों के बारे में देख लिया, विटामिन के बारे में देख लिया और इसके अलावा लास्ट में प्रजातियां और उनकी फसलों के बारे में देख लिया, ठीक है। जिन बच्चों ने अब तक टेस्ट सीरीज को नहीं ज्वाइन किया है वो आज रात 12 बजे से पहले ज्वाइन कर लें। कंप्लीट सॉल्यूशन के साथ आपको टेस्ट सीरीज, बेहतरीन टेस्ट सीरीज आपको प्रोवाइड कराई जा रही है मात्र दो सौ निन्यानवे रुपये में, ठीक है। कल सुबह से इसका रेट वापस फोर डबल नाइन हो जाएगा। जो भी स्टूडेंट ज्वाइन करना चाहते हैं वो संतानवे तिरानवे नौ सौ ट्रिपल एट पर व्हाट्सएप या कॉल करके ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। तो ख्याल रखिए बच्चों, पढ़ते रहिए ऐसे ही, जो भी चीज़ें आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं वो सब आपको बताई जाती हैं और रेगुलर फॉलो करिए यूट्यूब चैनल को, सारे वीडियोस के नोट्स बनाइए और नोट्स बनाने के साथ साथ अच्छे से टेस्ट सीरीज भी दीजिए, ठीक है। ख्याल रखिए, पढ़ते रहिए, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you.